यह प्रश्नावली 28 अक्टूबर का सेकंड शिफ्ट का पेपर है और पेपर सीरीज है आपका के एम थ्री। तो इसको आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं, देखने वाले सबसे सटीक answer. तो इस सीरीज में सबसे पहले आपका ग्राफ दे दिया, तो सबसे पहले हम लोग ग्राफ देखेंगे। तो ग्राफ का पहला प्रश्न आप ये पहले दे दिया है लाइन ग्राफ। तो लाइन ग्राफ को यह जो ग्राफ है इस इसका हम लोग पहला प्रश्न देखेंगे। तो पहला प्रश्न है, यदि वे सभी एक साथ कार्य करें तो कार्य को पूरा करने में कुल कितना समय लगेगा? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। केवल हम आपका answer बताएंगे, सॉल्व इसमें हम नहीं करेंगे क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा। आप बस answer मिला लीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा समूह कार्य को पूरा करने में न्यूनतम समय लगे लेता है? इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, चमन और रमेश। फिर आगे हम लोग देखते हैं, तीसरा है, स्नेहा कैलाश से दोगुनी कुशल है और वे दोनों मिलकर उतना ही काम करते हैं जितने समय में चमन और अक्षय मिलकर करते हैं। कैलाश व्यक्तिगत रूप से कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा बीस दिन। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? बीस दिन। इसका उत्तर आपका बीस दिन हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं, चार है, चमन और अक्षय ने संयुक्त रूप से काम शुरू किया। कुछ दिनों बाद मिहिर भी उनके साथ शामिल हो गया और इस तरह उन सभी ने पाँच दिनों में पूरा काम पूरा कर लिया। इन सभी को कुल मिलाकर तीन हजार का भुगतान किया गया। मिहिर का हिस्सा कितना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा सात सौ पचास। मिहिर का हिस्सा कितना हो गया आपका? सात सौ पचास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग फाइव देखेंगे। पाँच दिनों तक काम करने के बाद राकेश से अच्छे जुड़ा जुड़ जाता है। यदि वे शेष कार्य को पाँच और दिनों में पूरा करते हैं तो अच्छे अकेले कितने दिनों में कार्य पूरा कर सकता है? तो पाँच का उत्तर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, ये दस दिन में पूरा करेगा। कितने दिन में? दस दिन में। आगे हम लोग देखते हैं, आपका ये ग्राफ दे दिया है तो इसको हम लोग देखते हैं, ये इस ग्राफ को सॉल्व करते हैं। प्रश्न छः दिया है, ये वाला ग्राफ जो है आपका। प्रश्न छः है, यदि वर्ष 2018 और 20 सॉरी वर्ष 2018 और 21 में नौकरी करने वाले कुल व्यक्तियों का अनुपात तीन अनुपात पाँच है और 2021 में खाड़ी में कुल भारतीय चार हज़ार चार सौ हैं, तो वर्ष 2018 में खाली गर्भ में नेपाल में कुल लोगों का पता लगाएं। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन ऑप्शन बी हो जाएगा सोलह सौ अस्सी हो जाएगा। इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सोलह सौ अस्सी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग सात देखते हैं। सात इस पर इस प्रकार है, यदि 2018 से 2022 तक सभी दिए गए वर्षों में कुल व्यक्तियों का अनुपात दो संबंध तीन संबंध चार संबंध पाँच है, तो 2018 में 2018 से 2022 तक सभी दिए गए वर्षों में खा, खाड़ी में कुल भारतीयों का अनुपात ज्ञात करें। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा तेईस संबंध सत्ताईस संबंध इक्कीस संबंध बाईस संबंध बीस, ये ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा ये वाला। तेईस संबंध सत्ताईस संबंध इक्कीस संबंध बाईस संबंध बीस हो जाएगा। आठ हम लोग देखते हैं। प्रश्न आठ है, यदि वर्ष 2019 में खाड़ी गल्फ में कुछ भारतीयों की संख्या वर्ष 2022 में खाड़ी गल्फ में अफगानिस्तान के कुल लोगों के बराबर है तो संबंधित वर्षों में खाड़ी गल्फ में नेपाल के लोगों का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो इसका उत्तर आपका ए संबंध है एक संबंध पाँच हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा, एक संबंध पाँच इसका उत्तर हो जाएगा। नौ है, यदि 2020 में कुल व्यक्ति 2021 में कुल नेपाल के लोगों के तीन गुना है और वर्ष 2020 में कुल भारतीय पाँच हज़ार सात सौ पचहत्तर हैं तो ज्ञात करें कि वर्ष 2020 में कुल भारतीय वर्ष 2021 में कुल नेपाल लोगों से कितने प्रतिशत अधिक हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, पाँच परसेंट हो जाएगा। कितना हो जाएगा? पाँच परसेंट, ऑप्शन बी हो जाएगा। दस है, यदि वर्ष 2018 में यदि वर्ष 2018 में अफगानिस्तान के कुल लोगों की संख्या तेईस चालीस है और वर्ष 2018 में 2019 में 2018 और 2019 में अफगानिस्तान के लोगों का अनुपात पैंतालीस संबंध अट्ठासी है तो वर्ष 2018 और 2019 में मिलाकर खाड़ी गल्फ में व्यक्तियों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा बीस हज़ार आठ सौ हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा इसका उत्तर, बीस हज़ार आठ सौ हो जाएगा। आगे हम लोग देखते हैं, हम लोग इस ग्राफ को सॉल्व करेंगे। ग्यारह, दुकानदार ने एक ग्राहक को दो शर्ट, तीन चश्मे, दो पैंट और एक किताब बेची है, उसका अनुमानित अनुमानित औसत लाभ क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका सैंतालीस दशमलव सात पाँच, ऑप्शन बी हो जाएगा, सैंतालीस दशमलव सात पाँच हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे। बारह है, स्नेहा स्नेहा ने एक शर्ट, दो बैग और एक पैंट खरीदा और दुकानदार ने अंकित मूल्य पर पाँच परसेंट अतिरिक्त छूट दी, दुकानदार का अनुमानित कुल लाभ ज्ञात कीजिए। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका पैंसठ दशमलव नौ हो जाएगा, पैंसठ दशमलव नौ हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे देखेंगे, चश्मे का अंकित मूल्य पुस्तक के अंकित मूल्य से लगभग कितना प्रतिशत अधिक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका तेरह का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन चार हो, ऑप्शन ए हो जाएगा छप्पन दशमलव पाँच नौ हो जाएगा, छप्पन दशमलव पाँच नौ हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे, यदि अंगूठी का लागत मूल्य शर्ट के लागत मूल्य से तीस परसेंट अधिक है तो दुकानदार पैंतीस परसेंट छूट देकर पच्चीस परसेंट अर्जित करना चाहता है तो अंकित मूल्य क्या होगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका आठ सौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? आठ सौ, ऑप्शन सी हो जाएगा।
पंद्रह है, दुकानदार द्वारा बेचे गए चश्मे और किताब पर छूट प्रतिशत का अनुपात क्या है? तो इसका उत्तर होगा आपका, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, इक्यानवे संबंधित संतावन हो जाएगा। एक और हम लोग का ये टेबल है, इस, इससे इसको सॉल्व करना है, तो इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। इसका उत्तर देखेंगे क्या होगा। उन्नीस है, इस टेबल को देख लीजिए, इस टेबल को हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। किस वर्ष में उत्पाद उत्पाद क्यू का लाभ सबसे अधिक है यदि इसकी बिक्री हर साल कुल बिक्री का बीस परसेंट है, है। प्रश्न एक बार और देखेंगे, किस वर्ष में उत्पाद क्यू का लाभ सबसे अधिक है यदि इसकी बिक्री हर साल कुल बिक्री बीस परसेंटेज है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा दो हज़ार बीस दो हज़ार इक्कीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि वर्ष 2016-2017 में सभी उत्पादकों के लिए विज्ञा विज्ञापन व्यय आधा हो जाता है और 2020 और 2021 से दुगना हो जाता है और अन्य वर्षों के लिए यह समान रहता है, तो किस वर्ष के दौरान लाभ सबसे अधिक है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा 2019 और 20 में, 2019 और 20 में इसका उत्तर हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे अट्ठारह है, दिए गए वर्षों में उत्पादन एस का विज्ञापन विज्ञापन व्यय पी और आर के आर के मिलाकर विज्ञापन व्यय के प्रतिशत के रूप में किस वर्ष में सबसे कम है? तो इसका उत्तर होगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा 2018 और 19 में, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, यदि वर्ष 2020-21 में उत्पादकों पी क्यू आर और एस की बिक्री का अनुपात दो संबंध पाँच संबंध एक संबंध दो है तो एस का लाभ उसी वर्ष क्यू के लाभ का लगभग कितना प्रतिशत है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा अड़तीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज है, ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ये ये वाला होगा अड़तीस दशमलव तीन तीन परसेंटेज। बीस है और ग्राफ का आखिरी प्रश्न है, दो हज़ार इक्कीस बाईस में कंपनी की बिक्री तीस परसेंट घट गई, दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए कुल विज्ञापन खर्च उसी दर से बढ़े जिस दर से दो हज़ार उन्नीस बीस से दो हज़ार बीस इक्कीस तक कुल विज्ञापन खर्च बढ़े थे। दो हज़ार इक्कीस और बाईस के लिए अनुमानित लाभ क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नीचे दिया है, इसको देख लेते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा आपका दो सौ बारह दशमलव दो दो पाँच करोड़ हो जाएगा। अब हम लोग देखते हैं कुछ जीके का प्रश्न। इक्कीस है, स्वतंत्र भारत में उत्खनन किया गया पहला हड़प्पा स्थल निम्नलिखित में से कौन सा था? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा रोपड़ था। क्या था? रोपड़ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। बाईस है, समुद्रगुप्त समुद्रगुप्त की प्रशस्ति संस्कृत में एक कविता के रूप में किस कवि द्वारा रचित थी जिस जिसे इलाहाबाद में अशोक स्तंभ पर अंकित किया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा हरिसेन, ऑप्शन सी हो जाएगा हरिसेन।
तेईस है, खिज्र खान दिल्ली का शासक था, निम्नलिखित में से किस राजवंश से संबंधित था? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, सैयद सैयद राजवंश से था, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे चौबीस, कोलकाता कोलकाता स्थित को फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना वर्ष दो हज़ार वर्ष अट्ठारह सौ में किसके द्वारा की गई थी? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, रिचर्ड बेलेजी के द्वारा, रिचर्ड बेलेजली के द्वारा। आगे हम लोग पच्चीस इधर देखेंगे। पच्चीस है, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की निम्नलिखित घटनाओं को उनके घटित होने के वर्ष से मिलाप कीजिए। तो इसका हो जाएगा आपका पहला का डी हो जाएगा, पहला का क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ये जो है आपका उन्नीस सौ अट्ठाईस हो जाएगा। जो है बारडोली में किसान आंदोलन हुआ था, कब हुआ था? उन्नीस सौ अट्ठाईस में हुआ था। महात्मा गांधी ने नोआखली की यात्रा की, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ छियालीस हो जाएगा, उन्नीस सौ छियालीस। यानी पहला का हो जाएगा, पहला का आपका डी हो जाएगा, दूसरा का आपका सी हो जाएगा, तीसरा गांधी ने लंगोट पहन पहनना शुरू किया, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ये उन्नीस सौ इक्कीस में, यानी तीसरा का ए हो जाएगा। कब किया था? उन्नीस सौ इक्कीस में। और अहमदाबाद में मिल मजदूरों की हड़ताल, तो चौथा का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा उन्नीस सौ अट्ठारह, उन्नीस सौ अट्ठारह। तो ऑप्शन इसका हो जाएगा सी हो जाएगा, पहला का डी, दूसरा का सी, तीसरा का एक और चौथा का बी हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रश्न छब्बीस देखेंगे हम लोग। प्रश्न छब्बीस इस प्रकार है, महा महावीर और उनके अनुयायियों की शिक्षाएं कई शताब्दियों तक मौखिक रूप से प्रसारित होती रही। इन्हें लगभग पंद्रह वर्ष पहले लिखा गया था। वर्तमान में भी निम्नलिखित में से किस स्थान पर उपलब्ध हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका वल्लभी गुजरात में स्थित है। कहाँ है? वल्लभी गुजरात में, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे इधर हम लोग देखेंगे सत्ताईस, सत्ताईस है, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस भारत के लिए ब्रिटिश संसद द्वारा पारित सबसे लंबा अधिनियम था। मूल रूप से पारित अधिनियम बहुत लंबा होने के कारण दो अलग अलग अधिनियमों में विभाजित किया गया था, अर्थात भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस और है। तो इसका उत्तर होगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा वर्मा सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस, वर्मा सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस हो जाएगा इसका उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बंगाल के विभाजन ने पूरे भारत के लोगों को क्रोधित कर दिया था और डेल्टा आंध्र आंध्र में स्वदेशी आंदोलन हुआ था। इसे निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका बंदे आंदोलन के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा बंदे बंदे आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे उनतीस, उनतीस है, वर्ष 2022 में असहयोग आंदोलन को निलंबित करने के बाद गांधी जी को अहमदाबाद में गिरफ्तार कर लिया गया था और कितने वर्षों के साधारण कारावास की सज़ा सुनाई गई थी? तो इसका उत्तर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा छः वर्ष, ऑप्शन बी हो जाएगा छः वर्ष। नेक्स्ट हम लोग तीस देखेंगे। तीस है, मिट्टी के कणों और चट्टानों की दरारों के बीच का सारा स्थान पानी से भरा होता है, इस परत की ऊपरी सीमा क्या कहलाती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका जल तालिका यानी वाटर लेवल कहलाती है, ऑप्शन सी हो जाएगा। जल तालिका और वाटर लेवल कहलाती है, ये ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। तीस है, तेरह जून 1943 को सुभाष चंद्र बोस निम्नलिखित में से किसके निमंत्रण पर पूर्वी एशिया आए थे? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, रास बिहारी बोस के निमंत्रण पर वो कहाँ आए थे? एशिया में आए थे। बत्तीस है, हिमालय का कौन सा भाग नदियों द्वारा लाई गई असंग, असंगठित तलछट से बना है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा शिवालिका श्रेणी रेंज से, शिवालिका श्रेणी रेंज। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तैंतीस, निम्नलिखित में से किसे भूरा ब्राउन कोयला भी कहा जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा लिग्नाइट, ऑप्शन ए हो जाएगा लिग्नाइट। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अल नीनो एक जटिल मौसमी प्रणाली है जो हर ती, तीन से सात साल में एक बार दिखाई देती है। यहाँ अल नीनो शब्द का क्या अर्थ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका बाल मसीह चाइल्ड क्राइस्ट से है, ऑप्शन ए हो जाएगा बाल मसीह। चौ पैंतीस देखेंगे हम लोग, निम्नलिखित में से किसे रेगिस्तान में सॉरी निम्नलिखित में से किस रेगिस्तान में 250 मीटर तक ऊंचे बड़े रेत के टीले हैं और पृथ्वी पर रेतीले रेगिस्तान का सबसे बड़ा शस्त्र शस्त्रहित क्षेत्र है? इसका उत्तर हो जाएगा आपका रब अल खली रेगिस्तान, रब अल खली रेगिस्तान ऑप्शन बी हो जाएगा, रब अल खली रेगिस्तान ऑप्शन बी। आगे हम लोग देखेंगे छत्तीस, भारत में एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र ईपीजेड कहाँ स्थापित किया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका कांडला गुजरात में, कांडला गुजरात में ऑप्शन ए हो जाएगा कांडला गुजरात। आगे हम लोग देखेंगे सैंतीस है, पंचवर्षीय योजना के किस संस्करण का उद्देश्य खाद्यान्न उत्पादन में तेजी लाना है, रोजगार के अवसर बढ़ाना है और खाद्य कार्य और उत्पादकता पर ध्यान केंद्रित करते हुए उत्पादकता बढ़ाना था और वह बहुत सफल रहा। तो इसका उत्तर होगा आपका सातवीं हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय आर्थिक नियोजन के जनक थे? अड़तीस का उत्तर हो जाएगा आपका एम विश्वेश्वरैया थे, एम विश्वेश्वरैया।
ऑप्शन सी हो जाएगा। उनतालीस है, अपने पहले चरण के दौरान ऑपरेशन फ्लड ने भारत के अठारह प्रमुख दुग्ध शेडों को भारत के चार प्रमुख महानगरीय शहरों में उपभोक्ताओं के साथ जोड़ा। निम्नलिखित में से कौन सा शहर इस ऑपरेशन का हिस्सा नहीं था? इसका उत्तर हो जाएगा आपका उनतालीस का ऑप्शन ए हो जाएगा बेंगलुरु, बेंगलुरु। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। चालीस से समान पारिश्रमिक अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के किस अध्यक्ष चैप्टर में पुरुष और महिला श्रमिकों को समान दरों पर पारिश्रमिक का भुगतान और अन्य मामले शामिल हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका चालीस का ऑप्शन हो जाएगा अध्याय सेकंड में, अध्याय सेकंड में ऑप्शन डी हो जाएगा इसका उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। जीएसटी, जीएसटी की कौन सी प्रमुख विशेषता क्रेडिट के निर्बाध प्रवाह की अनुमति देती है और अंतिम उपभोक्ता पर कर के बोझ को कम करती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा गंतव्य, गंतव्य पर आधारित कर। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे बयालीस, निम्नलिखित में से किस मामले पर अनेक अनेक केंद्रीय विधानमंडल के पास कानून बनाने की शक्ति है जिसे अपशिष्ट शक्तियों के रूप में जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा साइबर कानून, ऑप्शन सी साइबर कानून। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तैंतालीस, स्वतंत्र भारत के प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो इसका उत्तर होगा आपका सुकुमार सेन थे, ऑप्शन ए हो जाएगा सुकुमार सेन थे, ऑप्शन ए हो जाएगा। प्रश्न चौवालीस देखेंगे हम लोग, किस चालक का प्रतिरोध निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर नहीं करता है? किस चालक का प्रतिरोध निम्नलिखित में से किस कारक पर निर्भर नहीं करता है? तो चौवालीस का उत्तर हो जाएगा आपका चालक की आर्द्रता, ऑप्शन बी हो जाएगा। पैंतालीस है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह शामिल है कि राज्यपाल विधानसभा को संबोधित कर सकते हैं, राज्यपाल सदन को संदेश भेज सकते हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका अनुच्छेद 175 में, ऑप्शन सी हो जाएगा, अनुच्छेद 175 ऑप्शन सी हो जाएगा। छियालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा जिला और अधीनस्थ न्यायालयों और उच्च न्यायालयों के आदेशों, निर्णयों और मामलों के विवरण का एक व्यापक डेटाबेस प्रदान करता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा राष्ट्रीय न्यायिक डेटा ग्रिड, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किस जानवर में अच्छी तरह से विकसित जल संवहनी तंत्र होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा स्पंज होता है। आगे हम लोग देखेंगे नेक्स्ट, ये गणित का सवाल है तो इसको सॉल्व करने पर इसका उत्तर आएगा आपका एक बटा दो, ऑप्शन डी हो जाएगा। एक बटा नौ प्लस एक बटा छः प्लस एक बटा बारह, इसको यदि हम लोग सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा। अड़तालीस का ऑप्शन ए होगा एक बटा दो। और ये जो प्रश्न दिया है एक्स के किस किस मान के लिए कथन एक्स बटा इक्कीस गुणे एक्स बटा एक सौ नवासी बराबर एक है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका तिरसठ हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा तिरसठ।
पचास है, इक्यासी इक्यासी पे माइनस वन गुणे तीन पे माइनस पाँच गुणे नौ, तीन पे माइ तीन पे तीन पे नौ गुणे ये जो सवाल है इसका उत्तर हो जाएगा आपका दो सौ अट्ठासी। इसको सॉल्व करने पे इसका उत्तर आ जाएगा दो सौ अट्ठासी, ऑप्शन ए हो जाएगा। इक्यावन है, कच्चे आमों में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो इसमें इसमें पाया जाता है आपका टार्टर टार्टरिक एसिड पाया जाता है, टार्टरिक एसिड पाया जाता है कच्चे आमों में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग भूमिगत जल दबाव को मापने और जल गुणवत्ता परीक्षण के लिए पानी का नमूना लेने के लिए किया जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका गेज एडेप्टर होता है, गेज एडेप्टर होता है। सॉरी सॉरी ये नहीं होगा, सॉरी ऑप्शन ए हो जाएगा पीजोमीटर होता है, पीजोमीटर ऑप्शन ए इसका होगा, पीजोमीटर से ये नापा जाता है। तिरपन है, मा, <clears throat> मानव मस्तिष्क में दो न्यूरॉन्स के बीच के अंतर को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका सिनेप्स के नाम से जाना जाता है, ऑप्शन डी हो जाएगा सिनेप्स। चौवन हम लोग देखेंगे, चौवन गीता की राय में उसका वजन, ये गणित का सवाल आ गया है। गीता की राय में उसका वजन पचपन किलोग्राम से अधिक लेकिन बासठ किलोग्राम से कम है। गीता की माँ गीता से सहमत नहीं है और वह सोचती है कि गीता का वजन पचास किलोग्राम से अधिक लेकिन साठ किलोग्राम से कम है। इसको भाई का मानना है कि उसका वजन अट्ठावन किलोग्राम से ज़्यादा नहीं हो सकता है। यदि वे सभी अपने अनुमान से सही हैं तो गीता का विभिन्न संभावित वजनों का औसत क्या है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ये संतावन के जी हो जाएगा, संतावन किलोग्राम, ऑप्शन डी हो जाएगा। पचपन का आपका ये पचपन का जो सवाल है zero point zero two zero three गुणे दो पॉइंट नाइन टू, ये जो सवाल है इसका इसको सॉल्व किया जाएगा तो इसका उत्तर आ जाएगा आपका जीरो पॉइंट एट आ जाएगा, जीरो पॉइंट एट एट आएगा, ऑप्शन ए इसका उत्तर हो जाएगा। छप्पन है, हाथ को, ये हिंदी का सवाल है, मुहावरे का सवाल है, हाथ को हाथ ना सूझना, मुहावरे का अर्थ क्या है? हाथ को हाथ ना सूझना, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ये बहुत घना अंधेरा होना, बहुत घना अंधेरा होना, इस मुहावरे का अर्थ है बहुत घना अंधेरा होना। नेक्स्ट है, पितृ प्लस इच्छा के योग से कौन सा शब्द बनेगा? तो ये बनेगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, पितृ इच्छा बनेगा, ऑप्शन बी हो जाएगा, पितृ इच्छा बनेगा। अंठावन निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द तरंगिणी शब्द के पर्यायवाची हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा सरिता टटनी और निम्नगता, इस ये सरिता तरंगणी का क्या है पर्यायवाची, ऑप्शन सी हो जाएगा।
उनसठ है, निम्नलिखित में से किस विकल्प में वाक्यांश के लिए एक शब्द सही नहीं है? तो यह पूर्णिमा की रात कुहू नहीं होता, पूर्णिमा की रात को कुहू नहीं कहा जाता है, इस ये ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे साठ है, निम्नलिखित में से रचनाकार और उनकी रचना के अनुसार कौन सा युग्म गलत है? तो इसका ये पहला ही गलत है, जयशंकर प्रसाद लोकायतन, ये ये सुमित्रा नंदन पंत जी का एक रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे बासठ, सॉरी इकसठ देखेंगे, ये अंग्रेजी का कुछ सवाल दे दिया है। A person who has an obsessive wish to steal, तो इसका उत्तर हो जाएगा इकसठ का उत्तर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। बासठ का उत्तर हो जाएगा, हम पढ़ नहीं रहे हैं वैसे ही हम बता दे रहे हैं। बासठ का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, बी साइड हो जाएगा, बी साइड्स हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका हो जाएगा। और तिरसठ दिया है पुट द करेक्ट आर्टिकल, इसमें करेक्ट सही आर्टिकल भरना था। इसमें भी दिया था fill on the blank with the current preposition, Virat plays cricket, Virat plays cricket, तो इस, इसमें क्या भरना था, बी साइड भरना था, ऑप्शन बी हो जाएगा। पुट द करेक्ट आर्टिकल्स, तो इसमें क्या भर, भरा जाएगा, तो इसमें भरा जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, द भरा जाएगा। The president of the United State will in the Bharat next week. आगे हम लोग देखेंगे ये पैराग्राफ दिया है, इससे संबंधित कुछ प्रश्न दिया है, तो इसको हम फटाफट इसका answer बता दे रहे हैं आपको। What is the centre of the nation emblem, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, धर्म चक्र हो जाएगा, धर्म चक्र। पैंसठ है, which of the following animals in not include in the nation emblem, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, टाइगर हो जाएगा, ऑप्शन डी टाइगर हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे छियासठ है, चेन्नई जयपुर से बड़ा है और सूरत कोलकाता से बड़ा है। रायपुर जयपुर जितना बड़ा नहीं है लेकिन सूरत से बड़ा है, कोलकाता सूरत जितना बड़ा नहीं है, सबसे छोटा कौन सा है? तो छियासठ का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा कोलकाता, सबसे छोटा क्या है कोलकाता, ऑप्शन बी हो जाएगा। सड़सठ है, दस पच्चीस बजे घड़ी की सुइयों के बीच प्रतिवर्ती कोण होता है, प्रतिवर्ती कोण क्या होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका एक सौ सतानवे, एक सौ संतानवे सही एक बटा दो हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है अड़सठ है, इनमें से बेजोड़ को चुने, बेजोड़ को चुनना है जो बेजोड़ है, तो ये हो जाएगा आपका इकसठ, दो सौ सत्ताईस, दो सौ निन्यानवे और तीन सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी हो जाएगा। उनहत्तर है, पंद्रह बच्चे एक पंक्ति में उत्तर दिशा की ओर मुंह करके खड़े हैं, सौरभ राधा के निकट बाईं ओर और बाएं छोर पर आठवें स्थान पर है। विमल दाएं छोर से दूसरे स्थान पर है। निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य नहीं है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका विमल बाएं छोर से तेरहवें स्थान पर है। ये ऑप्शन बी इसका सत्य नहीं है, सत्य नहीं है ये देखना है, सत्य नहीं है। सत्तर इस प्रश्न में से दो कथन हैं, पहले और दूसरे दिए हैं। इस सॉरी इस प्रश्न में दो कथन हैं, पहला और दूसरा दिए गए हैं। ये कथन या तो स्वतंत्र कारण हो सकते हैं या स्वतंत्र कारणों का सामान्य कारण के प्रभाव हो सकते हैं। इनमें से एक कथन दूसरे कथन का प्रभाव हो सकता है। दोनों कथनों को पढ़ें और निर्णय लें कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर विकल्प इन दोनों कथनों के बीच के संबंध को सही ढंग से दर्शाता है। तो हम लोग कथन एक देख लेते हैं। कथन एक है, मौसम विभाग ने यह बयान जारी किया है कि जारी कर देश के कई हिस्सों में मानसून के दौरान कम बारिश होने का जिक्र किया है। कथन दो है, सारा, सरकार ने संशोधित अनुमानित जीडीपी वृद्धि दर को पहले के अनुमा, अनुमान के स्तर से कम कर दिया है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका, इसका उत्तर, ओहो सॉरी, इसका उत्तर हो जाएगा आपका ए हो जाएगा। एक मिनट, थोड़ा हैंग कर रहा सिस्टम। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। यदि कथन एक कारण है और कथन दो इसका प्रभाव है। आगे हम लोग देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने राजघाट के निकट निम्नलिखित में से किस स्थान पर महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका गांधी दर्शन हो जाएगा, गांधी दर्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, बहत्तर है, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम National Payments Corporation of India ने निम्नलिखित में से किस स्थान पर ग्लोबल फिटनेस फेस्ट 2023 में यूपीआई पर क्रेडिट लाइन का अनावरण किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका मुंबई, ऑप्शन बी हो जाएगा, मुंबई, बी से मुंबई, ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हाल ही में अखिल भारतीय शिक्षा समागम का आयोजन भारत सरकार ने निम्नलिखित में से किस मंत्रालय द्वारा किया गया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, शिक्षा मंत्रालय और कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय, ऑप्शन डी हो जाएगा, ये इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किस किसने हाल ही में जनता को वास्तविक समय में बाढ़ का पूर्वानु, पूर्वानुमान प्रदान करने के लिए एक mobile application flood watch launch किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका चौहत्तर का उत्तर होगा आपका श्री कुशविंदर बोहरा, ऑप्शन बी हो जाएगा, श्री कुशविंदर बोहरा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, हाल ही में सीमा सड़क संगठन बीआरओ ने पूर्वी लद्दाख के करीब दुनिया की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क का निर्माण शुरू किया है। निम्नलिखित में वर्तमान में विश्व की सबसे ऊंची मोटर वाहन चलाने योग्य सड़क कौन सी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा उमलिंगा दर्रा, उमलिंगा, उमलिंगला, सॉरी उमलिंगला दर्रा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किस संगठन ने हाल ही में एकलव्य एक एक अनुसंधान संबंध कार्यक्रम लॉन्च किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका national law university Delhi, option A हो जाएगा नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली। आगे हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में ललितपुर ने, नेपाल में आयोजित काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव में यशस्वी सम्मान प्राप्त हुआ है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा डॉक्टर, ऑप्शन बी हो जाएगा डॉक्टर माधव प्रसाद पोखरेल पोखरेल। इसके बाद अगला हम प्रश्न देखेंगे। अगला प्रश्न है, उस दिन का नाम बताइए जो भारत में स्कूलों कॉलेजों के में छात्रों के बीच बचत की आदत को बढ़ावा देने के लिए हर साल 15 सितंबर को मनाया जाता है। इसका उत्तर हो जाएगा आपका संचय संचयिका दिवस होता है, संचयिका दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, 79 निम्नलिखित में से कौन सा देश हाल ही में ब्रिक्स का नया सदस्य नहीं बना है? तो ये कौन नहीं बना है? क्यूबा नहीं बना है। ऑप्शन सी हो जाएगा क्यूबा, क्यूबा नहीं बना है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, बैंक ऑफ इजराइल हाल ही में आईसीसीआर में शामिल हुआ है। आईसीसीआर का पूर्ण रूप क्या है? आईसीसीआर का पूर्ण रूप पूछ रहा है, तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका international committee on credit report हो जाएगा, international committee on credit report, option D. Next question हम लोग इक्यासी देखेंगे, सऊदी अरब साम्राज्य में निम्नलिखित में से किस स्थान पर दक्षिणी पूर्वी एशिया में मैत्री और सहयोग की संधि टीएससी में शामिल होने के दस्तावेज पर हस्ताक्षर किए हैं? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका जकार्ता इंडोनेशिया, ऑप्शन सी हो जाएगा जकार्ता इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेट्रोलियम निर्यातक देशों के संगठन ओपेक की स्थापना के लिए सम्मेलन कहाँ हुआ है? तो इसका उत्तर होगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा बगदाद में हुआ है। ऑप्शन डी हो जाएगा बगदाद में हुआ है, ऑप्शन डी उत्तर इसका हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के पहले नियोजित आधुनिक शहर की आधिकारिक भाषा निम्नलिखित में से कौन सी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा अंग्रेजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने किससे संबंधित एकमात्र उदाहरण है जब भारत के राष्ट्रपति ने अपनी वीटो शक्ति का प्रयोग किया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी हो जाएगा भारतीय भारतीय डाकघर संशोधक विधेयक। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे पचासी, खसाबा दादा साहेब जाधव निम्नलिखित निम्नलिखित में से किस खेल में ओलंपिक पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने हैं? खसाबा दादा साहेब। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा कुश्ती। यह किससे संबंधित है? कुश्ती से। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान एनआईओ का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस किस स्थान पर है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका Dona Paula Goa, option A हो जाएगा Dona Paula Goa. Next question हम लोग देखेंगे। निम्नलिखित में से किस भारतीय स्वतंत्रता सेनानी ने हिंट्स फॉर सेल्फ कल्चर नामक पुस्तक लिखी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका लाला हरदयाल, ऑप्शन सी हो जाएगा। आगे हम लोग देखेंगे। उस जल डमरू मध्य का नाम बताइए जो जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका सुंडा जल डमरू मध्य होगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। 89 है, ऋषि मुनि के अनुसार पुरानी पवित्र नदियों सरस्वती और द्विसदती के बीच का भूभाग के नाम से जाना जाता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ये ब्रह्मवर्त के नाम से जाना जाता है। आगे हम लोग देखेंगे। गुजरात के छोटा छोटा उदयपुर गुजरात के छोटा उदयपुर क्षेत्र में आमतौर पर पिथौरा को प्रसाद के रूप में केवल पुरुषों द्वारा बनाए गए भित्ति चित्र वॉल म्यूरल्स अर्पण किए जाते हैं। यह पिथौरा का अर्थ है, तो पिथौरा का अर्थ होता है अन्न के देवता, ऑप्शन ये हो जाएगा अन्न के देवता। ये अपने सुख और समृद्धि के लिए यह त्यौहार मनाते हैं। निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर उत्तर दीजिए। तो गद्यांश का उत्तर हम लोग देख लेते हैं। इसका प्रश्न इधर दे दिया है। प्रश्न इक्यानवे है, आध्यात्मिक शब्द में क्रमशः उपसर्ग, मूल शब्द और प्रत्यय है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका अधि प्लस आत्मा प्लस एक, अधि प्लस आत्मा प्लस एक, ऑप्शन डी हो जाएगा, अधि प्लस आत्मा प्लस एक हो जाएगा। बानवे है, स्वामी विवेकानंद इस बात को समझते थे और अपने आचार विचार में अपने समय से बहुत आगे थे। वाक्य का प्रकार है, तो इसका उत्तर हो जाएगा संयुक्त वाक्य है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ये एक प्रकार के संयुक्त वाक्य है। नेक्स्ट है, गद्यांश के अनुसार धर्म संप्रदायों के विषय में विवेकानंद का विचार था कि, उनका विचार क्या था? उनका विचार था सभी धर्म समान है, ऑप्शन ए हो जाएगा सभी धर्म, ऑप्शन ए समान है और धर्म संप्रदाय की अनेकता जायज और स्वाभाविक है। नेक्स्ट नेक्स्ट है चौरानवे, हमारे धार्मिक और आध्यात्मिक विकास के लिए क्या प्राणघातक होगा? तो चौरानवे का उत्तर हो जाएगा आपका और डी हो जाएगा, भारत जैसे देश में किसी एक धर्म का पालन। नेक्स्ट है पंचानवे है, मानवता कब खिल उठती है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका मानवता जब पिछड़ों को सहारा दिया जाता है तो मानवता क्या होती है, खुद खिल उठती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर पूरे प्रश्नों का उत्तर दीजिए, छियानवे से सौ तक। तो छियानवे से सौ तक है, छियानवे प्रश्न हम लोग देखेंगे। भाग्य को कौन कौन लोग दोष देते रहते हैं? तो भाग्य को कौन लोग दोष देते हैं? तो ऑप्शन डी हो जाएगा, जो प्रयत्न के अभाव में फल न मिल पाने के कारण बचाव का बहाना खोजते हैं। नेक्स्ट है संतानवे, परिश्रम शब्द कौन सी व्याकरणिक इकाई है? परिश्रम शब्द कौन सी व्याकरणिक इकाई है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका, यह एक प्रकार की संज्ञा है। नेक्स्ट है अंठानवे, जब हम अपना चिंतन केवल भाग्यवाद को आधार मानकर करते हैं तब क्या होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका, हम लक्ष्य के प्रति हम लक्ष्य के प्राप्ति के लिए अपेक्षित प्रयत्न नहीं करते हैं और असफल होते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका उत्तर। निन्यानवे देखेंगे हम लोग और सेकंड लास्ट है, जीवन में भाग्य का फल किसको मिलता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा, इसका उत्तर है जो परिश्रम की चाबी के साथ भाग्य की चाबी मिलाकर सफलता का ताला खोलते खोलते खोलने का प्रयास करते हैं। आगे हम लोग देखेंगे अगला प्रश्न, गद्यांश में कार्य किसको माना गया है? तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, जो अपेक्षित परिश्रम से डरकर भाग्य का आश्रय लेते हैं उनको क्या माना गया है? कार्य माना गया है। तो ये टोटल सौ प्रश्न हो गए। उम्मीद कर रहे हैं वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।